Brar परिवार के बीच घमासान मचा हुआ है कि जब सब अंगद को storeroom से निकलते देखते हैं जहां Sahiba सोती है और अब JAsleen कोई मौका नहीं छोड़ती Mnabeer को तकलीफ पहुंचाने की और बोलती है कि आखिर Angad Sahiba के साथ ही रात बिताया है। और इस पर हंसराज भी बड़े मज़े लेता है और आगे अंगद को कहता है कि वो तो नाटक कर रहा था कि उसे Sahiba अपने रूम में नहीं चाहिए, बल्कि रिसेप्शन में जिस तरह से दोनों चिपके हुए थे उसकी वजह से ये सब तो होना ही था और सुहाग रात तो मनानी ही थी। पर Mnabeer को हंसराज की इस गंदी बात पर जहां आता है गुस्सा, वहीं पर दारजी और जबजोत को आ जाती है शर्म ये सब बातें सुनकर परिवार के मुंह से। और अब आगे गुरलीन और जसपाल, जिनको ये सब बातें बिल्कुल फिजूल लगती है, जसपाल वहीं अब हंसराज को इस तरह की बातें करने के लिए मना करता है। पर अब अंगद सबकी बातें सुन बोलता है कि उसको कुछ याद नहीं है रात के बारे में, तो कोई कुछ नहीं कहे उसे। और तभी पहुंचती है Sahiba सबके सामने और अंगद को पूछती है कि क्या बात है और क्यों बुलाया है उसे वहाँ। और तब अंगद सबके सामने सारा इल्ज़ाम Sahiba पर ही लगा देता है, ये बोलकर कि उसी का किया कराया है और Sahiba को ही पता है कि क्या हुआ है रात को। और ये बोलता है कि Sahiba ने ही शायद उसे फुसलाकर और बहलाकर उसे अपने रूम में लेकर गई है। और Sahiba हैरान है अंगद की ये बातें सुन कि कैसे वो खुद उस पर हावी हुआ था, पर अब उसे कुछ याद नहीं। तो अब Sahiba कैसे करेगी खुलासा पूरे परिवार के सामने और कैसे अंगद को पेश करेगी परिवार के सामने, ये देखना बहुत ही दिलचस्प होगा। तो देखते रहिए Teri Meri Doriyaan की अपडेट्स में आगे कैसे Sahiba पेश करती है रात की बात सबके सामने।